Good evening friends, welcome to Adda247। मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों, हम लोग क्लाइमेटोलॉजी की जो सीरीज चला रहे हैं उसी का आज नेक्स्ट चैप्टर है। थंबनेल में आप लोगों ने देख लिया होगा कि आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं टेम्परेचर, राइट। तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाएं, सभी लोग लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। और मैं आपको यहां पर बता दूं कि जो लोग भी, जो बच्चे भी मुझसे geography ऑप्शनल पढ़ना चाह रहे हैं, मैं फिर से बता रहा हूं, जो बच्चे भी geography ऑप्शनल पढ़ना चाह रहे हैं वो सभी मुझसे जुड़ सकते हैं। मैं अड्डा यूपीएससी अड्डा में geography ऑप्शनल पढ़ा रहा हूं, राइट। आप लोग geography ऑप्शनल सभी पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट है, बहुत ही आप कह सकते हैं एक तरीके से किफायतेमंद सब्जेक्ट है, क्योंकि ये एक ऐसा ऑप्शनल सब्जेक्ट है जो जीएस का सबसे ज्यादा पोर्शन कवर करता है। मैक्सिमम पोर्शन अगर जीएस का कोई कवर करता है सब्जेक्ट ऑप्शनल तो वो geography है, ठीक है। geography ऑप्शनल आप बैच ले सकते हैं। यहां पर ये बैच जो आपका है, याद रखिएगा कि ये बैच जो है पांच हजार दो सौ समथिंग रुपीस का पड़ेगा आपको, ठीक है, केवल और केवल अगर आप एप्लीकेशन से लेते हैं, अगर आप एप्लीकेशन से लेते हैं तो, ठीक है। क्लियर है बात, यहां तक सबके समझ में आ रही है? कैसे हो आप? मैं भी भाई एकदम बढ़िया हूं। तो आप लोग ये ले सकते हैं और यहां पर आप लोग मेरा कोड यूज कर सकते हैं वाई फाइव फाइव सेवन। यहां पर आप लोग कोड यूज कर सकते हैं वाई फाइव फाइव सेवन। और ये जो बैच है, इस बैच को मैं बता दूं ये सेवन मंथ्स चलेगा आपका बैच, सात महीने में बैच चलेगा। डेली लाइव क्लासेस आपकी चल रही हैं आठ से लेके दस बजे। जो लोग नहीं जुड़े हैं जल्दी से जुड़ जाइए, बहुत फायदा होने वाला है, ये मैं आपको गारंटी के साथ बता सकता हूं, ठीक है। चलिए, इसके साथ ही साथ मैं आपको दूसरी चीज, आप सब जानते ही हैं कि हम लोग का बैच उनतीस तारीख से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। उनतीस तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है जीएस का, जी हाँ, प्रीमियम बैच स्टार्ट हो रहा है, वो भी आप लोग परचेज कर सकते हैं। और यहां पर भी आप लोग जो है मेरा कोड यूज कर सकते हैं वाई फाइव फाइव सेवन, ठीक है। इसके अलावा मैं एक चीज और बता दूं आप लोग को कि जिनको भी जानकारी चाहिए मेरे बैच के बारे में, वो जीएस थापा ये टेलीग्राम चैनल है, इस पे आप जुड़ सकते हैं। प्लस इसके साथ साथ आप जो है इस नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं seven three one double zero five five seven one four. इसमें आप व्हाट्सएप कर लीजिएगा, आपको जो भी जानकारी चाहिए ऑप्शनल के लिए, जीएस के लिए, सभी आपको यहां पर जानकारी मैं पूरी की पूरी दूंगा, तो कोई डाउट नहीं है। और मैं चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो हैं इस बैच में जुड़ जाएं, ताकि वाकई में रियल मामले में 2023 में timely completion, revision, practice, answer writing सब आपका हो जाए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंस है इसकी। खैर एनीवेज, तो आज मेरी थोड़ी हेल्थ डाउन है, मेरी थोड़ी हेल्थ डाउन है, ठीक है। आ, ये कोर्स जो है आपका, ये एक्चुअली कोर्स चलेगा पांच बजे से, ये चलेगा पांच बजे से और पांच से आपका नौ बजे तक ये बैच चलेगा, ठीक है। और ये बैच उनतीस को चलेगा, उनतीस से स्टार्ट होगा आपका। यहां पर बेस्ट पार्ट क्या है आपको कि करंट अफेयर्स की डेली क्लास आपको मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, करंट अफेयर्स की क्लास आपको यहाँ पर डेली मिलेगी और ये क्लास चलेगी कितने बजे से, तो याद रखिएगा आठ बजे से लेकर नौ बजे तक शाम को, ठीक है। ये जो प्राइस आप देख रहे हैं अट्ठारह हजार, ये भी आपको कम पड़ेगा, ये आपको सोलह हजार पांच सौ साठ रुपए का बैच पड़ेगा अगर आप वेबसाइट से लेते हैं, एप्लीकेशन से और सस्ता पड़ेगा। और यहां पर मैं बता दूं अगेन कोड है वाई फाइव फाइव सेवन, ठीक है। और जल्दी से आप लोग जब ये ले ले बैच तो मैंने नंबर दे दिया है, स्क्रीनशॉट वहां पर आके मुझे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो लिंक को आप लोग जल्दी से जल्दी सब लोग शेयर कर दीजिए, ठीक है। और आज का दिन है बहुत खास क्योंकि आज है जन्माष्टमी। तो सबसे पहले सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। आज बहुत ही स्पेशल दिन है और बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है और इस दिन हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं टेम्परेचर, ठीक है। तो पारा तो बढ़ेगा है ना, क्योंकि जन्माष्टमी है और पारा कम भी होगा। तो देखते हैं पारा बढ़ता है कि कम होता है। तो आज का टॉपिक जो है आपका, दिस इज टेम्परेचर, ठीक है। ये याद रखिएगा, जो आपका ताप आज का टॉपिक है ये है तापमान, ठीक है। तो सभी लोग सभी लोग इस लिंक को ज्यादा से ज्यादा आप लोग शेयर कर दीजिए। आप लोगों को करना कुछ नहीं है। पहली चीज तो जितने लोग बैठे हो उसके हिसाब से मैं देखता हूं लाइक कभी नहीं होते हैं, है ना। तो लाइक तो यार सबसे पहले दबा दो, एक एक अपने अंगूठे को थोड़ा सा कष्ट दो और लाइक दबा दो। अब अगर आपसे पूछे कोई कि टेम्परेचर क्या है तो आप बोलेंगे ये डिग्री है। ये क्या है? ये डिग्री है। किस चीज की डिग्री है? ये डिग्री जो है, ये डिग्री जो है याद रखिएगा, ये डिग्री हॉटनेस एंड कोल्डनेस की है। ये डिग्री जो है ये बताता है कोई चीज कितना गर्म या कितना ठंडा है। ये डिग्री क्या बता रही है? कोई चीज कितनी गर्म या कितनी ठंडी है, राइट। क्लियर है बात यहां तक सबके? तो आज हम लोग जब बात करेंगे टेम्परेचर की, तो यहां पर कौन से टेम्परेचर की बात कर रहे हैं? क्या हम सरफेस टेम्परेचर की बात कर रहे हैं या यहां पर हम लोग बैठे हैं और बात करना चाह रहे हैं एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की? तो आप कहेंगे सर क्लाइमेटोलॉजी चल रहा है, कॉमन सेंस है, तो सर आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं? वायुमंडलीय तापमान के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां पर हम लोग टेम्परेचर के बारे में बात करने वाले हैं, राइट। अब जब हम बात करते हैं एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर की, तो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर में हमको एक चीज समझना बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या? कि यह हमारा वायुमंडली जो वायुमंडल है, ये वायुमंडल गर्म कैसे होता है, ठीक है। तो आपको यहां पर यह समझना पड़ेगा कि प्रोसेस ऑफ हीटिंग या कूलिंग क्या है, ठीक है। मतलब कि ऊष्मन एवं शीतलन की प्रक्रिया क्या है, यह चीज समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। यह चीज समझना बहुत जरूरी है। तो यहां पर बता दें, हम लोग चार चीजों को देखेंगे। एक, हमारा वायुमंडल जो गर्म होता है, तो लिखते चलिए आप लोग, कंडक्शन, चालन के कारण। दूसरा कन्वेक्शन, संवहन के द्वारा। तीसरा रेडिएशन, विकिरण के द्वारा। और चौथा एडियाबैटिक प्रोसेस, एडियाबैटिक या रुदोष्म प्रक्रिया। तो भाई ये चार तरीके हैं जिसके जिससे हमारा वायुमंडल जो है वो गर्म हो जाता है। तो इन चार तरीकों को हम लोग देख लेते हैं कि कौन कौन से चार तरीके हैं, राइट। हाँ, आज नंदन अभी नहीं आया है, राइट, ठीक है। चलिए, थोड़ी सी तबीयत आज नासाज है, लेकिन मैं क्लास आपकी लेनी थी इसलिए मैं हूं, तो थोड़ा सा एनर्जी में भी आप लोग को आज थोड़ी डाउन लगे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को चीजें समझ में आए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कंडक्शन की, चालन की। तो अगर हम लोग चालन के बारे में बात करेंगे तो बेसिकली चालन से चीजें कैसे गर्म होती है, चालन से जब हम यहां बोल रहे हैं तो चीजें कैसे गर्म होती है, इसको थोड़ा समझ लीजिए, ठीक है। Good evening to all, good evening to all. यहां पर आप देखिए, यह हमारा अर्थ सरफेस है। इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो दिस इज व्हाट, ये हमारा अर्थ सरफेस है, ठीक है। अब अर्थ सरफेस ऑब्वियस सी बात है, जो सोलर रेडिएशन आ रही है उसकी वजह से गर्म हो रहा है, ठीक है। तो अर्थ सरफेस में दोनों चीज हो सकती है, अर्थ सरफेस में दो चीज हो सकती है। क्या हो सकती है जो दो चीज? या तो हमारी पृथ्वी की सतह, छोटा सा लिख रहा हूं, वार्म हो सकती है, गर्म, ठीक है, या हमारी पृथ्वी की सतह कोल्ड हो सकती है, ठंडी हो सकती है। यही तो हो सकता है, या तो गर्म होगी या ठंडी होगी। अब भाई गर्मी अगर पड़ रही होगी, समर्स की बात है, तो आपकी छत तप रही होगी, वैसे ही पृथ्वी की सतह भी तप रही होगी। लेकिन ठंडी की बात करते हैं तो हम लोग पैर रखते हैं अपने रूफटॉप पे या अपनी रोड्स पे, तो बड़ा ठंडा लगता है, राइट। तो आप देखिए अर्थ सरफेस जो है हमारी, अर्थ सरफेस या तो गर्म हो सकती है या ठंडी हो सकती है। दोनों केस में, दोनों केस में जो एयर है, जो यहां पर मौजूद, ध्यान से समझिएगा, जो यहां पे मौजूद एयर है, जो यहां पर मौजूद एयर है, दिस एयर, ये जो लेयर है जो ग्राउंड से कांटेक्ट में आ रही है, ये वो लेयर है जो हमारे अर्थ सरफेस के संपर्क में है, अर्थ सरफेस के संपर्क में है, ठीक है। इस एयर की खूबी क्या होती है, ये जो एयर है इसकी खूबी ये होती है कि ये अर्थ सरफेस की प्रॉपर्टी को ग्रहण कर लेती है। मतलब अगर अर्थ सरफेस हमारा ठंडा है तो ये ठंडी हो जाएगी, और अगर हमारा अर्थ सरफेस क्या है, वार्म है, तो ये क्या हो जाएगी, वार्म हो जाएगी। समझ में आ रही बात? तो इसका मतलब क्या है कि जो ये एयर है, ये एयर अर्थ सरफेस की प्रॉपर्टी को अक्वायर कर लेती है, और इस प्रॉपर्टी को जो अक्वायर करती है इसको हम बोलते हैं कंडक्शन या चालन। जैसे मैंने कल भी बताया था आपको, कोई गर्म चीज है, अगर आप जैसे सपोज ये दो पेन है, ये दो पेन है, राइट, ये दो पेन है, हाँ सर आपने बताया था बिल्कुल, ये जो दो पेन है, एक गर्म है एक ठंडा है, ठीक है। ये दोनों पेन को अगर मैं अटैच कर दूं, इनको जोड़ दूं, ये एक दूसरे के कांटेक्ट में आ जाए, तो हीट मॉलिक्यूल्स के माध्यम से, हीट जो है मॉलिक्यूल्स के माध्यम से ट्रांसफर होती रहेगी, तब तक ट्रांसफर होती जाएगी जब तक दोनों का टेम्परेचर बराबर ना हो जाए। तो हीट ट्रांसफर आपका होती रहेगी। अब याद रखिएगा, हीट ट्रांसफर हमेशा, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जो हीट होती है, ऊष्मा होती है, ये हमेशा हाई टू लो, ठीक है, नॉर्मली होती है, नॉर्मली, ठीक। लेकिन एटमॉस्फेयर में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। एटमॉस्फेयर में मैंने बताया एयर जो है, जो अर्थ सरफेस है, उसकी प्रॉपर्टी को ग्रहण कर लेती है। यहां पर याद रखिएगा, चालन प्रक्रिया में आपको क्या लिखना है, तो सिंपल सी बात लिखनी है आपको चालन प्रक्रिया में, मैं लिख देता हूं जल्दी से ये चीज। यहां पर आपको लिखना है heating is done through a medium, ठीक है। तो यहां पर आप लिखेंगे ऊष्मन एक माध्यम के द्वारा होता है। ऊष्मन एक माध्यम के द्वारा होता है। क्लियर है बात, यहां तक समझ में आ रही सबके? आई होप आपकी बात क्लियर होगी, ठीक है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, क्या चालन की प्रक्रिया, अगर क्वेश्चन आता है चालन की प्रक्रिया बहुत प्रभावी है हमारे वायुमंडल को गर्म करने में, क्या चालन की प्रक्रिया हमारे वायुमंडल को गर्म करने में बहुत प्रभावी है? तो आप आंसर क्या देंगे? आप आंसर देंगे नो। आप आंसर क्या देंगे? आप आंसर देंगे नहीं सर, ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको मैंने बताया था क्या air is a bad conductor, याद है बेटा आपको? मैंने आपको बताया था air is a bad conductor, मैंने आपको बताया था वायु एक कुचालक है, राइट। इसका मतलब क्या है? कुचालक किसकी? हीट की, bad conductor of heat, obviously बात है। इसका मतलब क्या है? मैंने आपको बताया था कि ये जो सरफेस के कांटेक्ट में रहेंगी एयर, वही गर्म या ठंडी होंगी, वही गर्म या ठंडी होंगी। तो ये है बेटा आपके लिए क्या? चालन, ये है आपके लिए चालन। अब हम लोग देखते हैं दूसरी प्रक्रिया, दैट इज कन्वेक्शन, संवहन, ठीक है। संवहन में क्या होता है? तो आपने देखा इस तरीके से अगेन सरफेस समझ लो, इस तरीके से अगेन सरफेस समझ लो। अब कंडक्शन के माध्यम से, कंडक्शन के माध्यम से हमारी एयर जो है वो क्या हो जाती है? वार्म हो जाती है। यहां पर कंडक्शन के प्रोसेस की वजह से, कंडक्शन के प्रोसेस की वजह से एयर क्या हो रही है? वार्म एयर हो जाती है, ठीक है। यहां पर आपको क्या मिल जाएगा? वार्म एयर मास मिल जाएगा। यहां आपको गर्म वायु राशि मिल जाएगी। और गर्म वायु राशि में क्या होता है, यहां पर जो हीट ट्रांसफर होती है, जो हीट ट्रांसफर होती है वो हीट ट्रांसफर मास के रूप में होती है, द्रव के रूप में होती है, मतलब इकट्ठा होती है, एक साथ उठ के होती है, ठीक है। जैसे यहां से ये गर्म एयर उठेंगी और ये सारी एयर एक साथ, ये सारी एयर एक साथ इस प्रकार से ऊपर की तरफ राइज करेंगे, ये सारी एयर इस तरीके से ऊपर की तरफ राइज करेंगी, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें एक साथ हीटिंग जो हो रही है वो मास के रूप में हो रही है, द्रव्यमान के रूप में एक साथ इकट्ठा पूरी एयर उठ रही है। ऐसा नहीं कि कोई एयर का एक मॉलिक्यूल ऊपर उठ रहा है, पूरी एयर गर्म हुई और पूरी एयर एक साथ गर्म होकर ऊपर उठ रही है। तो यहां पर आपको सिंपल सा लिखना है, क्या यहां पे लिखना है कि heat transfer is through mass, ठीक है, द्रव्यमान के द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण होता है, ठीक है, यहां पर आप ये लिख सकते हो। क्लियर है बात? अब आपको एक चीज और बता दें हम, क्या, कि एक प्रोसेस होता है रेडिएशन का, विकिरण का, विकिरण का, रेडिएशन का ये विकिरण का होता है। ठीक है भाई, लिंक को यार जल्दी शेयर करो, ठीक है, लिंक को शेयर करो, मजा नहीं आ रहा है, लिंक को शेयर करो, पढ़ाने में मजा नहीं आ रहा है, क्लास हम बंद कर देंगे। इसीलिए मैं कहता हूं, इसीलिए मैं कहता हूं कि बेटा श्रेयांश मालूम है क्या, आप अगर अपने आप चैट को बंद कर दें, चैट को अगर आप ना देखें और केवल आप स्क्रीन में जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको लैंडस्केप मोड में ले लें, पोर्ट्रेट में ना देखें, तो आपको ये सारी चीजें बहुत अच्छे से दिखाई देंगी। ठीक है, तो चैट तुम लोग के लिए जरूरी नहीं है, अनलेस एंड अनटिल तुम लोगों को समझ में ना आए और पूछो तुम लोग। ठीक, तो आप लोग बेटा प्लीज इसको वो कर लीजिए, ठीक, प्लीज बोल रहा हूं, मतलब ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग लैंडस्केप मोड में देखिए। विकिरण के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, विकिरण, तो हमारा वायुमंडल, आपसे एक, मैं एक क्वेश्चन से हम लोग ये स्टार्ट करते हैं, हम लोग इसको एक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्या क्वेश्चन है कि कंसिडर दी फॉलोइंग स्टेटमेंट। हम लोग एक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं इसको, ठीक है, एक मॉक लेते हैं। निम्नलिखित कथन को या कथनों को, कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, पहला कथन है solar radiation is directly responsible for heating the lower atmosphere। ठीक है, इसको हिंदी में भी समझ लो कि सौरिक विकिरण, सौरिक विकिरण निम्न वायुमंडल के ऊष्मन के लिए प्रत्यक्ष रूप से उत्तरदायी है।
ठीक है, पहला स्टेटमेंट यह है आपका। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? Green house gas is the only reason for global warming. हरित गृह गैस, केवल हरित गैस है, सॉरी ऐसे लिख लो, केवल, इधर छोटा सा लिख लेना केवल, ठीक है, केवल हरित गृह गैस वैश्विक तापन का कारण है। ठीक है, और यहां पर आपके ऑप्शन हैं, आपके ऑप्शन ऐसे हैं, A only one, B only two, C both one and two, या डी नीदर वन नॉर टू। ये दो स्टेटमेंट आपके सामने हैं, मैं फिर से क्वेश्चन बता दे रहा हूं, ठीक है, इस क्वेश्चन को समझ लीजिए कि solar radiation, solar radiation is directly responsible for heating the lower atmosphere. सौर विकिरण निम्न निम्न वायुमंडल के ऊष्मन के लिए प्रत्यक्ष रूप से उत्तरदायी है। और दूसरा स्टेटमेंट है हरित गृह गैस, केवल हरित गृह गैस वैश्विक तापन का कारण है। Green house gas is the only reason for global warming. ठीक है, बताइए मुझे। Welcome to black body and all बाद में, है ना, welcome to black body and all, बताइए इसको आप, आएगा हम लोग ब्लैक बॉडी करेंगे। इसका आंसर करिए ओनली वन, नेहा यादव कह रही ओनली वन। सब लोग आंसर करिए जल्दी से। ए स्किप भी लिख सकते हो, जिनको नहीं समझ में आ रहा वो स्किप, स्किप भी लिख सकते हैं, सब चलेगा, स्किप भी कर सकते हो। बताओ जल्दी से, थोड़ा सा टाइम लैग होता है, तुम लोग आंसर करते हो थोड़ा लेट में पहुंचता है। 28 लोगों स्किप, स्किप कोई नहीं कर रहा है, सब अटेम्प्ट कर रहे हैं। C only two, C ओनली वन। अच्छा चलो अब देख लेते हैं हम लोग, हम देख रहे हैं। चलिए बहुत अच्छा आप लोग ने आंसर करा है, बहुत अच्छा आंसर करा आप लोग ने, बहुत बढ़िया आंसर करा। गुड इवनिंग टू ऑल, बहुत अच्छा आंसर करा। सी सी स्किप कर दिया कुछ ने, A A C C both C. चलो अब बात करते हैं ना, ये हिमांशु थापा का कॉन्सेप्ट वाला क्लास है दोस्त, है ना, यहां पर अच्छे अच्छे जो है गलत हो जाते हैं। चलिए यहां पर लिखा हुआ है solar radiation is directly responsible for heating the lower atmosphere. क्या सही में ये स्टेटमेंट सही है? चलो देखते हैं स्टेटमेंट सही है कि नहीं। पहला स्टेटमेंट सही है कि गलत है देखते हैं। चलो ये हमारी अर्थ सरफेस है, ये हमारी अर्थ सरफेस है, ठीक है, और यहां पर, यहां पर ये दिस इज सोलर रेडिएशन, ये हमारा क्या है, सन है, और सन से हमारी रेडिएशन जो आ रही है इसी को हम क्या बोलते हैं, we call it solar radiation. इसी को हम बोलते हैं सौरिक विकिरण, इजंट it? इसी को हम बोलते हैं सौरिक विकिरण। ये जो सौरिक विकिरण आ रही है, जिसको आप insolation भी बोलते हैं, ये जो सौरिक विकिरण आ रही है ये वास्तव में किसको गर्म कर रही है? ये हमारे एटमॉस्फेयर को गर्म कर रही है डायरेक्टली कि हमारे अर्थ सरफेस को गर्म कर रही है? तो आपका आंसर होगा सर ये हमारे अर्थ सरफेस को गर्म कर रही है। अर्थ सरफेस बिकम्स वार्म, पृथ्वी की सतह बेटा गर्म हो रही है। इसका मतलब सोलर रेडिएशन अभी तक, अभी तक हम लोगों ने समझा, अभी तक डायरेक्टली, डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप में किस चीज को गर्म कर रही है? तो आप आंसर करेंगे सर ये प्रत्यक्ष रूप में हमारी पृथ्वी की सतह को गर्म कर रही है। ठीक है, अब आपको मालूम है जो भी गर्म चीज होती है, जो भी गर्म चीज होती है उससे रेडिएशन निकलती है, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। तो यहां से भी रेडिएशन निकलेगी, यहां से भी रेडिएशन निकलेगी, इजंट इट? यहां से भी रेडिएशन निकलेगी, राइट, यहां से रेडिएशन निकलेगी। लेकिन आप जानते हैं यहां पर ग्रीन हाउस गैस है, जैसे कि CO2, मीथेन, वाटर वेपर और भी अन्य बहुत सारी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और ये जो है ये गैसेस, ये गैसेस इनको क्या करेंगी, ट्रैप करेंगी और ट्रैप करके वापस भेज देंगी, ट्रैप करके वापस भेज देंगी, राइट। और मुझे बताइए, मुझे बताइए कि हमारा वायुमंडल इस प्रक्रिया से गर्म हो रहा है, निचला वायुमंडल प्रत्यक्ष रूप में, कि टेरेस्ट्रियल रेडिएशन की वजह से गर्म हो रहा है? तो आप कहेंगे सर ये गर्म तो किसकी वजह से हो रहा है, लोअर एटमॉस्फेयर। ये लोअर एटमॉस्फेयर जो हमारा है, जिसको निचला वायुमंडल हमने कहा, ये गर्म किसकी वजह से हो रहा है? तो आप याद रखिएगा ये पार्थिव विकिरण से हो रहा है। ये किसके कारण हो रहा है? टेरेस्ट्रियल रेडिएशन की वजह से डायरेक्टली, डायरेक्टली इसके कारण हो रहा है। इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली अप्रत्यक्ष रूप में अगर सूर्य हमारी पृथ्वी को गर्म ना करती तो ये रेडिएशन ना निकलती, लेकिन डायरेक्टली अगर आप बोलेंगे तो डायरेक्टली टेरेस्ट्रियल रेडिएशन की वजह से हमारा लोअर एटमॉस्फेयर क्या होगा, लोअर एटमॉस्फेयर गर्म होगा। ठीक है, इसका मतलब गुरु क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ, थैंक यू यार, बहुत बढ़िया, थैंक यू। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ दोस्त कि यहां पर ये स्टेटमेंट जो यहां पर लिख दिया ना हमने शब्द क्या, डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल, जो हमने यहां पर लिख दिया ना प्रत्यक्ष रूप में, बस इसने इस मामले को गड़बड़ कर दिया, प्रत्यक्ष रूप में इस मामले को इसने गड़बड़ कर दिया। इसका मतलब ये क्या होगा, ये स्टेटमेंट हो जाएगा आपका गलत, ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत। अब बताओ क्या आंसर होगा, ये स्टेटमेंट हो गया गलत, अब बताओ क्या आंसर होगा, tell me what would be the answer. तो यहां पर अगर आप देखेंगे, यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर मैं आपको एक छोटी सी ये ट्रिक बता रहा हूं, छोटी सी ट्रिक बता रहा हूं, ठीक, ये याद रखिएगा कि जैसे आपके कुछ शब्द हैं, जैसे ओनली जिसको हम बोलते हैं ना केवल, मैं आपको कुछ शब्द बता रहा हूं, ये याद रखिएगा आप प्रीलिम्स के लिए। कुछ शब्द होते हैं, इनको हम बोलते हैं एक्सट्रीम स्टेटमेंट, ओनली केवल, या एवरी, ठीक है, एवरी मतलब हर, हर जगह, है ना, संपूर्ण, एवरी मतलब क्या होता है संपूर्ण, या ऑल, ऑल, ठीक है, या ओनली वन, ये जो होते हैं ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट होते हैं। क्या उनको बोलते हैं हम बेटा, याद रखिएगा, इनको हम बोलते हैं ये हमारे एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, मतलब एकदम अति में है, या तो ऑल, या तो सब, या नन। यहां पर, हां यहां पर एक चीज और लिख लो, नन, ये भी, ये शब्द ऐसे होते हैं, कोई नहीं, मतलब कोई नहीं, या तो आप बोले सब या बोले कोई नहीं। ऐसे शब्द जो होते हैं ये 99.9% IAS में गलत होते हैं, ये 99.9% IAS में गलत होते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ओनली, एवरी, ऑल, नन, ऐसे अगर आप, आप चेक करिएगा उठा के, आप पेपर आप लोग के पास होंगे ही, आई होप, ऐसा मैं मानता हूं कि प्रीलिम्स के पेपर तो आपके पास होंगे ही, नहीं है तो भाई खरीद लो, है ना, बहुत सारे पब्लिकेशन के आते हैं, दिशा का, प्रभात का, किसी का भी ले लेना आप, राइट। तो यहां पर क्या बोल रहा है देखो, यहां पर बोल रहा है green house gas is the only reason. क्या green house gas only reason है? बताओ मुझे, क्या green house gas only reason है? तो आप आंसर कहेंगे नहीं सर, ओनली रीजन तो ये नहीं है। आपको एक चीज मैंने बताई थी दोस्त, याद रखिए, मैंने आपको कहा था कि हमारे एटमॉस्फेयर में क्या है, इस तरीके से आदमियों ने, मनुष्य ने क्या रख रखे हैं, एरोसॉल। क्या रख रखे हैं, एरोसॉल। और आप अगर देखेंगे दोस्तों, अगर आप देखेंगे तो ये एरोसॉल में एक हमने एरोसॉल देखा था जिसको आपने बोला था क्या, ब्लैक कार्बन, अगर आपको याद होगा। हम लोग ने एक करा था क्या, ब्लैक कार्बन, काला कार्बन जिसको आप बोलते हैं, राइट। यही इसी में हमने इसी को क्या बोला था, इसी को हम बोलते हैं सूट भी। तो ये कर क्या रहा है, ये ये पृथ्वी से जो आपकी टेरेस्ट्रियल रेडिएशन है उससे इसका मतलब नहीं है, लेकिन ये सौरिक ऊर्जा को जो है वो क्या कर रहा है, अवशोषित कर लेता है। लेकिन इसकी मात्रा बहुत कम है, इसकी मात्रा बहुत कम है, इतनी कम है कि हम ये नहीं बोल सकते कि वायुमंडल गर्म जो है इसकी वजह से हो रहा है। लेकिन हां, ये जरूर हम कह सकते हैं कि ये टेम्परेचर को तो बढ़ा रहा है, इसकी वजह से पूरा वायुमंडल गर्म नहीं हो रहा है, लेकिन टेम्परेचर को तो बढ़ा रहा है। तो केवल क्या ग्रीन हाउस गैस हमारे टेम्परेचर को बढ़ा रही है? नहीं, एरोसॉल भी बढ़ा रहा है, एरोसॉल भी बढ़ा रहा है। इसका मतलब दोस्तों अगर आप देखेंगे यहां पर, इसका मतलब आपका क्या है कि this statement is also wrong. इसका मतलब ऑप्शन क्या हो गया, D, neither one nor two, ना तो एक ना दो। बताओ मुझे जल्दी से। हाँ, ब्राउन कार्बन भी बताइए, मजा आया कि नहीं आया? ठीक है, समझ में आई बात? ये है, ये है, ये तो मैं थोड़ा सा दर्शन करा रहा हूं, जो पेड बैच में पढ़ेंगे बच्चे वो उनको थोड़ा सा दर्शन करा रहा हूं कि पेड बैच में ये कंटिन्यूअसली हम लोग एक्टिविटी कर पाएंगे। खैर एनीवेज, तो रेडिएशन आपको समझ में आ गया। रेडिएशन कितने किस्म के होते हैं? तो आप कहेंगे सर रेडिएशन दो किस्म के होते हैं, एक होता है सोलर रेडिएशन और एक होता है पार्थिव विकिरण या टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। हम ये बोल सकते हैं क्लियरली कि दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर सोलर रेडिएशन कम होगा तो ऑब्वियस सी बात है टेरेस्ट्रियल रेडिएशन कम होगा। अगर सोलर रेडिएशन कम होगा तो हमारा अर्थ सरफेस जो है वो गर्म कम होगा। अर्थ सरफेस गर्म कम होगा तो बहुत सारी चीजें आपकी खत्म हो जाएंगी, जैसे कि कन्वेक्शन, कंडक्शन, ये सारी चीजें आपकी उतनी नहीं चलेंगी। इसलिए हमारे लिए दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप जो एग्जाम दे रहे हो ये, ये फैक्चुअल एग्जाम नहीं है, it is very conceptual in nature. ठीक है, तो आपको थोड़ी चीजें मालूम होनी चाहिए। ठीक, चलो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब यार एक कॉन्सेप्ट और मैंने आप लोग को बताया था, ठीक है, इसके बारे में आपको मैंने बताया था, हम लोगों ने बात करी थी किसके बारे में, एडियाबैटिक, एडियाबैटिक लैप्स रेट, इसको समझना है हमें। आज हमें जो समझना है बेटा, ये क्या है, एडियाबैटिक लैप्स रेट है ना। पूरा तो यहां नहीं समझेंगे लेकिन मोटा मोटा समझ लेते हैं एडियाबैटिक लैप्स रेट क्या होता है, ठीक, जिसको आप हिंदी में बोल सकते हैं रुदोष्म हास दर या एडियाबैटिक हास दर, ठीक, इसको समझते हैं। तो देखो क्या है, ये शायद मैंने आपको बताया था, ये मुझे ऐसा लग रहा है मैंने आपको बताया था, if I am not wrong, ठीक है, इसलिए मैं जल्दी से बता देता हूं। ये मैंने आपको शायद बताया है, मैंने आपको बताया था कि हमारा जो अर्थ सरफेस है, if I am not wrong I think I have told you, जब मैंने ये बताया था कि कैसे लैप्स रेट होता क्या है। तो यहां पर आपको मैं एडियाबैटिक लैप्स रेट के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और दे देता हूं, ठीक है, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन और दे देता हूं कि आपका जो सरफेस जब गर्म होता है, सरफेस गर्म होता है तो एयर ऊपर उठती है, ठीक है। अब ये एयर जो ऊपर उठती है, ऑब्वियस सी बात है, क्या ये मैं बोल सकता हूं कि air would be some like somewhat like this, ये ओ एयर जो है जैसे जैसे ऊपर उठेगी, जैसे जैसे एयर ऊपर उठेगी, ठीक है, जैसे जैसे एयर ऊपर उठेगी, क्या ये मैं बोल सकता हूं राइट कि ये फैल जाएगी। एयर कंप्रेस है नीचे, एयर क्या है, कंप्रेस है नीचे, ये हम लोग ने देखा था। यहां पर क्या है, अगर आप देखें तो हम लोग ने देखा था यहां पर प्रेशर एयर का बहुत ज्यादा था, जिसको आप बोलते हैं दाब। आप जानते हैं वायु दाब, वायु दाब, एयर प्रेशर, एयर प्रेशर सबसे ज्यादा कहां होता है, सरफेस पे, सी लेवल पे। एयर प्रेशर जो है सबसे ज्यादा कहां पर होता है, सरफेस पे होता है, सी लेवल पे होता है। अच्छा, हम नॉर्मल लैप्स रेट बताए थे आपको, ठीक है। तो यहां पर आप एक चीज समझिएगा, यहां पर एक चीज समझिएगा कि यहां पर प्रेशर बहुत ज्यादा है, यहां पे प्रेशर बहुत ज्यादा है, राइट। और यहां पे अगर आपसे कोई पूछे कि प्रेशर कैसा है तो आप क्या बोलोगे, यहां पे प्रेशर कम है। आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों, वायु दाब जो है यहां पर कम है। आप बोलेंगे ऐसा क्यों। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, एक चीज ठंडे दिमाग से सोच के बताओ, गैसों का अपना वेट होता है, गैसेस का अपना वेट है, भार है, गैसेस नीचे की तरफ आने की कोशिश करेंगे, जो भारी गैसेस होंगी वो तो नीचे ही आएंगी, राइट। और जब ये गैस नीचे आएगी, जब ये गैस यहां से नीचे आएगी तो क्या यहां पर जो गैस होगी उनको ये नीचे नहीं दबाएगी, और क्या जो यहां गैसेस होंगी वो और नीचे नहीं दबाएगी? तो क्या मैं बोल सकता हूं कि सरफेस के पास, सरफेस के पास गैसेस की डेंसिटी भी सबसे ज्यादा होगी और सरफेस के पास प्रेशर भी सबसे ज्यादा होगा? क्या ये मैं बोल सकता हूं बेटा यहां पर कि यहां पर घनत्व भी अगर मैं बात करूं ना तो सबसे अधिक होगा? बताओ होगा कि नहीं होगा? आप कहेंगे सर बिल्कुल होगा। यहां पर घनत्व तो सबसे अधिक होगा कि नहीं होगा? आप कहेंगे यस, घनत्व तो अधिक होगा। बहुत बढ़िया बात है। अब इस कंडीशन को हम लोग थोड़ा सा समझते हैं, इस कंडीशन को हम लोग थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। अगर मैंने नहीं कराया, मुझे वैसा लग रहा है मैंने कराया, नहीं कराया तो अलग बात है। अब यहां पर सपोज अगर मुझे गैसेस समझनी हो, तो ये मेरी जो है, ये सोचो मेरी गैसेस है, मतलब air is very sparse, air is what, ऊंचाई पे जाने पे गैसेस का घन, गैस भाई जो बहुत हल्की गैस होंगी वही मिलेंगी, बाकी भारी गैस तो सारी नीचे आ गई, हल्की गैस ही मिलेंगी, हाइड्रोजन हीलियम जैसी ऊपर की तरफ एटमॉस्फेयर में, राइट, बाकी तो सारी नीचे आ जाएंगी भारी गैसेस, ऑब्वियस सी बात है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो मेरी गैस कुछ मुझे ऐसे नजर आएगी, ठीक है। अब मुझे यहां पर आप देख के बताइए, आप लोग खुद देख के बताइए, अगर मुझसे यहां कोई पूछे, इसको मैं इस कंडीशन में देख सकता हूं ऐसे, अगर मुझसे कोई यहां पर पूछे कि ये जो गैस है इनमें कितना चांस है ये आपस में टकराएंगी, अगर मुझसे कोई पूछे कि इन गैस में कितना चांस है ये आपस में टकराएगी, तो आप बोलेंगे सर बहुत कम चांस है, राइट। तो यहां पर क्या मैं बोल सकता हूं कि कोलिजन होने की चांसेस, टकराव के चांसेस कम होंगे? बताओ, क्या मैं बोल सकता हूं कि यहां पर टकराव के चांसेस कम होंगे? आप कहेंगे बिल्कुल सर। और अगर टकराव के चांसेस यहां पर कम हैं तो यहां घर्षण भी कम होगा, फ्रिक्शन, रगड़ जिसको बोलते हैं हम लोग, तो आप कहेंगे यस। तो क्या मैं यहां बोल सकता हूं, इसके ऊपर लिख सकता हूं कि यहां पर फ्रिक्शन जो होगा इज वेरी लेस। आप कहेंगे यस सर, फ्रिक्शन बहुत लेस है यहां पर। चलिए दूसरी कंडीशन आती है भाई साहब, दूसरी कंडीशन आती है तो यहां पर यही गैसेस जो है अब थोड़ा आपका क्या हो जाएंगी, आपकी यहां पर जो गैसेस होंगी, यहां पर यही गैसेस नहीं, यही गैसेस नहीं, यहीं पर जो गैसेस होंगी, यहां पर जो गैसेस होंगी वो थोड़ा पास आ जाएंगी। कुछ हम लोग इस तरीके से कंडीशन बना सकते हैं यहां पे कि अब ये जो गैसेस हैं इनमें प्रेशर ज्यादा लगा, प्रेशर ज्यादा लगा तो क्या हुआ, ये आपकी एयर छोटी हुई और आपकी इस तरीके से ये गैसेस इस तरीके से आपको नजर आएंगी, ठीक है। क्या मुझे यहां बताओ, क्या यहां कोलिजन के चांसेस ज्यादा हैं? बताओ मुझे, चांसेस आर मोर, तो मैं बोल सकता हूं टकराव की स्थिति यहां पर ज्यादा है। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि यहां पर घर्षण जो है, फ्रिक्शन, घर्षण अधिक होगा ऊपर वाले के कंपैरिजन में, फ्रिक्शन इज मोर। क्या मैं बोल सकता हूं बेटा फ्रिक्शन इज मोर? आप कहेंगे हां सर, यहां घर्षण ज्यादा होगा। और नीचे वाली कंडीशन में अगर मैं आ जाऊं, नीचे वाली कंडीशन में, तो नीचे वाली कंडीशन में क्या मैं यहां पर बोल सकता हूं, क्योंकि यहां प्रेशर सबसे ज्यादा है। अच्छा, नीचे वाली कंडीशन कुछ ऐसी दिखेगी आपको, नीचे वाली कंडीशन आपको कुछ इस तरीके से एयर हो गई, ठीक है। तो यहां पर अगर आप ये कंडीशन देखेंगे तो इस तरह से मैं क्या बोल सकता हूं यहां पर इस कंडीशन को कि ये तो और छोटी हो जाएगी, राइट। यहां पर इस तरीके से ये तो और छोटी हो जाएगी। एयर, एयर और छोटी क्यों हो गई? क्योंकि प्रेशर जो है, दाब मैक्सिमम है। वायु दाब आपसे कोई पूछेगा यहां पर कितना है तो आप बोलेंगे सबसे अधिक है। ऊपर आपसे कोई पूछेगा वायु दाब कितना है तो आप कहेंगे बहुत कम है, वायु दाब is very less, atmospheric pressure is very less. तो यहां पर आप देखिए, यहां पर कोलिजन कैसा हो रहा है, यहां पर कोलिजन कैसा हो रहा है, यहां क्या टकराव होगा? तो आप बोलेंगे सर चुपचाप आप लिख दीजिए यहां पर कोलिजन जो है इज मैक्सिमम सर, यहां पर टकराव की स्थिति मैक्सिमम है। और सर अगर टकराव की स्थिति मैक्सिमम है तो चुपचाप आप ये भी लिख दीजिए सर बिना कुछ बोले कि फ्रिक्शन इज मैक्सिमम। तो ठीक है भाई, तुम लोग ने बोला है तो मैं लिख दे रहा हूं फ्रिक्शन इज मैक्सिमम। यहां पर क्या है, यहां पर घर्षण अधिकतम लिख सकते हैं कि नहीं हिंदी में? हिंदी वाले कह रहे हैं सर हिंदी भी तो लिख दो, लो भाई हिंदी आ गई। घर्षण क्या है, अधिकतम है यहां पर। अच्छा एक चीज समझो, एक चीज समझो, प्रेशर सबसे ज्यादा, ठीक है, फ्रिक्शन। अब आप एक चीज बताइए, यहां पर चांसेस फ्रिक्शन के, रगड़ के कम है। आप अपने हाथ को लीजिए, हाथ को आप ऐसे रगड़िए, क्या आप जहां भी बैठे हो एक बार रगड़ लो मेरे कहने पे, क्या आपको गर्मी महसूस हो रही है? तो आप कहेंगे यस, मुझे हाथ में गर्मी महसूस हो रही है। क्या यहां पर टकराव की स्थिति जहां बहुत कम है, क्या यहां पर हीट ज्यादा होगी जनरेट टकराव की वजह से? तो आप कहेंगे नहीं सर। और अगर हीट ज्यादा नहीं है तो भाई टेम्परेचर यहां ज्यादा होगा, तो आप कहोगे नहीं सर, कम होगा टेम्परेचर। दूसरी कंडीशन में क्या होगा, आप कहेंगे सर पहले से तो ज्यादा है, ऊपर वाले से ज्यादा है, टकराव हो रहा है थोड़ा बहुत, इसलिए हीट इज मोर, तो सर यहां पर टेम्परेचर इज ऑल्सो ज्यादा, टेम्परेचर इज मोर, तापमान जो है क्या है, अधिक है। यहां पर हम क्या बोल सकते हैं, तापमान सर अधिक है, ठीक है। और, और दूसरी कंडीशन में क्या सर इस कंडीशन में हम बोल सकते हैं कि हीट जो होगी सर, इस कंडीशन में हीट जो होगी, heat is maximum because of friction, घर्षण की वजह से ऊष्मा जो है अधिकतम है, और ऊष्मा अगर अधिकतम है तो क्या मैं बोल सकता हूं सर यहां पर सर टेम्परेचर भी सर लिख दीजिए इज मैक्सिमम, सब मैक्सिमम है सब यहां पर सर। यहां पर डेंसिटी भी सर मैक्सिमम है, घनत्व भी मैक्सिमम है, यहां प्रेशर भी मैक्सिमम है, यहां फ्रिक्शन भी मैक्सिमम है, कोलिजन के चांसेस भी मैक्सिमम है, और सर इसीलिए हीट मैक्सिमम है, और सर फाइनली टेम्परेचर मैक्सिमम है। और यही चीज अगर आप समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर आप सर ऊपर जाते हैं, अगर सर आप ऊपर जाते हैं, राइट, तो सर ऊपर जाने पे तापमान क्या होगा, कम होगा। लेकिन याद रखिएगा, अभी इसमें एक चीज और बोले, ऊपर जाने पे क्या हो रहा है सर, यहां पे टेम्परेचर ऊपर जाने पे क्या हो रहा है, कम हो रहा है सर।
तापमान में सर ऊपर जाने पे गिरावट आ रही है। अच्छा एक चीज बताओ, क्या जब ये नीचे एयर आ रही है, क्या जब ये एयर नीचे आ रही है तो टेम्परेचर बढ़ रहा है कि नहीं? बताइए, तापमान बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? तो आप कहेंगे सर तापमान बढ़ रहा है। अच्छा मुझे एक चीज और बता दो, इतना बढ़िया तुम्हारे लिए बोर्ड सजाए, मुझे एक चीज और बता दो, तापमान जो ये बढ़ रहा है, क्या इसमें कोई बाहरी कारक आके तापमान बढ़ा रहा है कि ये वायुमंडल में प्रेशर डेंसिटी का खेल है केवल? तो आप कहेंगे सर कोई बाहरी कारक नहीं है, no external agent and without any external agent, किसी बिना किसी बाहरी कारक के, without any external agent, the heat, you know the air when subsiding it is heating. ठीक है, जब हमारी एयर अधोगमित हो रही है, वायु नीचे गिर रही है, तो क्या हो रहा है? तो सर गर्म हो रहा है। अरे सर यही तो है क्या एडियाबैटिक, मतलब कि नो एक्सटर्नल एजेंट, कोई बाहरी कारक नहीं है, कोई बाहरी एजेंट नहीं है, केवल प्रेशर और एयर का खेल है सब, केवल प्रेशर और एयर का खेल है। ठीक है, और यहां पर टेम्परेचर बढ़ रहा है या घट रहा है। अब यहां पर एक चीज बता दे रहा हूं, अब यहां पर एक चीज बता दे रहा हूं, बहुत सिंपल सा, क्या बता दे रहा हूं यहां पर भाई, जो एडियाबैटिक लैप्स रेट है ना, I hope ये तुमने ले लिया है, और अगर नहीं लिया तो मैं बार बार बोलता हूं, जीएस थापा या जीएस डैश हिमांशु थापा सर्च करना, टेलीग्राम पे चैनल मिल जाएगा। ठीक है, यहां पर देखो एडियाबैटिक लैप्स रेट की भी ना कहानी ऐसी है, देखो भाई इसको भी समझ लो तुम, ये एडियाबैटिक लैप्स रेट की कहानी कैसी है सर, इसकी सर दो कहानी है, इसको हम लोग बाद में डिटेल में समझेंगे, लेकिन मोटा मोटा कुछ बता तो देता ही हूं। एक कहानी सर है, इसको बोलते हैं, एक को बोलते हैं हम sir dry adiabatic lapse rate, dry adiabatic lapse rate. अब ये सब शब्द जो ना, जब ये शब्द एनसीईआरटी में पढ़ते हो क्या कि शुष्क रुदोष्म या एडियाबैटिक ह्रास दर, तो तुम्हारे हाथ पैर फूल जाते हैं, कहते हैं अरे यार ये क्या चीज है, अब ये किस चिड़िया का नाम है। ठीक है, और एक पढ़ते हो कभी कभी क्या एनसीईआरटी में, ओल्ड एनसीईआरटी में खासकर, और ओल्ड एनसीईआरटी ही इंपॉर्टेंट है, नई वाली तो उतनी अच्छी नहीं है जितनी आपकी ओल्ड है। वेट एडियाबैटिक लैप्स रेट। फिर दूसरा एक शब्द पढ़ते हो तुम क्या, तुम पढ़ते हो आर्द्र एडियाबैटिक ह्रास दर। भाई बाइलिंगुअल क्लास के मजे ले लो तुम लोग सब, और क्लासरूम वाला मजा देने की कोशिश कर रहे हैं कि पूरे नोट्स बनवा रहे हैं तुम्हारे। ठीक है, अब यहां पर इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग दोस्तों क्या बोल देते हैं, यहां पे फ्रेंड्स हम लोग इसको बोल देते हैं डी ए एल आर। ठीक है, और इसको हम लोग बोल देते हैं शॉर्ट फॉर्म में सर डब्ल्यू ए एल आर।
सर होता क्या है? तो बहुत सिंपल सा है, है ना, इसकी गहराई बाद में समझेंगे और गहराई समझने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि एक्चुअली ये तुम्हारे कोर्स, ये ऑप्शनल का मतलब है, जो ऑप्शनल पढ़ रहे हैं उनको मैं बता चुका हूं और जो लोग पढ़ेंगे उनको भी ये वीडियोस मिलेंगी। भाई जो एयर ऊपर जाने पे ठंडी हो रही है, एयर ऊपर जाने पे क्या हो रही है? ठंडी हो रही है, राइट। और ऊपर जाके एयर जब ठंडी होती है तो आपको मालूम है यहां पर क्या होता है? कंडेंसेशन होता है। जो गर्म वायु है, जो जलवाष्प है, बताओ यहां पर संघनन की प्रक्रिया होती है। जो जलवाष्प है यहां पर, जो वार्म एयर है, ये वार्म एयर गर्म वायु क्या हो रही है? ऊपर जाने पे कोल्ड एयर बन रही है सर। क्या बन रही है सर? कोल्ड एयर बन रही है, मतलब ठंडी वायु बन रही है। और जब ये ठंडी वायु बन रही है सर तो क्या हो रहा है? तो ऑब्वियस सी बात है यहां पर जलबूंद बनेंगी। हम लोग ये बात कर चुके हैं कंडेंसेशन में, ये बार बार बात नहीं करेंगे, शुरुआत में बहुत अच्छे से समझाया सब, जिसने नहीं देखी है प्लेलिस्ट में वीडियो देख लो। यहां पर बादल बन जाएंगे, ठीक है सर। तो जब तक ये बादल बनते हैं, जब तक ये कंडेंसेशन होता है, तो इसका जो रेट है, रेट, ठीक है, ये जो ऊपर आपकी वायु ऊपर जाके ठंडी हो रही है, इसको हम बोलते हैं सर क्या? इसको हम बोलते हैं हर एक किलोमीटर ऊपर जाने पे सर 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो रहा है। नॉर्मल लास्ट रेट पे हमने देखा था 6.5, यहां हम कितना देख रहे हैं? एक किलोमीटर ऊपर जाने पे 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो रहा है। यहां पर कितना हो रहा है? एक किलोमीटर जाने पे 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम हो रहा है। भाई अगर पहली बार मेरी क्लास में बैठे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, प्लेलिस्ट में geography खोल लेना, ठीक है, वहां सारी चीजें मिलेंगी। तो यहां पर हम इस रेट को क्या बोल रहे हैं? ड्राई एडियाबैटिक लैप्स रेट। मतलब कि जब तक, जब तक, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूं मैं यहां पर, जब तक आपके बादल बनते हैं तब तक जो लैप्स रेट होता है आपका, जो आपका ह्रास दर है, वो हर किलोमीटर पे 10 डिग्री सेंटीग्रेड कम होता है। मतलब अगर आप जहां पर हैं, जैसे दिल्ली में हैं आप, ठीक है, और दिल्ली में आप ऊपर जा रहे हैं, एक किलोमीटर ऊपर चले आओगे, कोई बिल्डिंग बन जाए एक किलोमीटर ऊपर, ठीक है, बिल्डिंग बन जाए, बिल्डिंग में चढ़ जाओ, सबसे टॉप पे पहुंच जाओ एक किलोमीटर पे, 10 डिग्री सेंटीग्रेड तुम्हारा कम होगा, 10 डिग्री सेंटीग्रेड एक किलोमीटर की हाइट पे। कब? तब तक ये कम होता रहेगा जब तक बादल नहीं बजाएंगे, जब तक कि कंडेंसेशन नहीं हो जाएगा, जब तक कि संघनन की प्रक्रिया नहीं हो जाएगी, ठीक है। लेकिन एक बार दोस्तों, एक बार संघनन की प्रक्रिया हो गई, एक बार दोस्तों क्या हुआ, मैं थोड़ा छोटे बना दे रहा हूं, एक बार संघनन की प्रक्रिया हो गई, अगर यहां पर, यहां पर बादल बन गए, यहां पे बादल बन गए, ठीक है, तो क्या बादल बनने के बाद एयर ऊपर उठती है कि नहीं उठती है, ये मुझे बताओ। क्या बादल बनने के बाद एयर ऊपर उठती है या बादल बनने ही नीचे आ जाती बादल के साथ? सोच के बताओ, क्या बादल ऊपर, एयर जब बादल बन जाते हैं तो एयर ऊपर उठती है या नीचे आ जाती है? मैं आपको बताऊं एक चीज, जो ये जलवाष्प है ना, जलवाष्प, गर्म वायु क्या है? जलवाष्प, ये वाष्प है, वाष्प, इसमें क्या है? लेटेंट हीट, वाष्प कैसे बना? लिक्विड में एक्स्ट्रा हीट डाल दी, उसको हमने क्या बोल दिया? लेटेंट हीट। लिक्विड है उसमें एक्स्ट्रा हीट डाल दी, ये गैस बन गई। लिक्विड है उसमें एक्स्ट्रा हीट डाल दी, ये extra heat, blue pen extra heat डाल दी, वाष्प बन गई। तो वाष्प में क्या है? एक्स्ट्रा हीट है। लिक्विड में एक्स्ट्रा हीट थी नहीं, लिक्विड में एक्स्ट्रा हीट डाली, ये वाष्प बन गई। समझ में आ रही बात? तो यहां पर जो ये एयर है इसमें क्या रहती है? हमेशा लेटेंट हीट रहती है। कल मैंने बताया था ना गुप्त ऊष्मा, इसमें हमेशा क्या रहता है बेटा? गुप्त ऊष्मा रहता है। अब ये गुप्त ऊष्मा कब, आपकी कैसी गुप्त ऊष्मा है? ये वाटर, वाटर में एक्स्ट्रा हीट गई, एक्स्ट्रा हीट गई तो ये क्या बन गई? भाप, और भाप बन के ऊपर उठ गई, भाप बन के ऊपर उठ गई। ठीक है, अब आपको मैंने कई बार बताया है संघनन की प्रक्रिया क्या होती है। भगोना है, वेसल है, आपने ढक रखा है, आप सब्जी चलाने आए, आपने ढक्कन हटाया, देखा ढक्कन में क्या है? भाप, आपने ढक्कन को हटा दिया, मैं बार बार बोलता हूं दूर कर दिया आपने आग से, ठंडी हो गई भाप, ठंडी होके क्या बन गई? ठंडी होके बन गई वाटर। तो यहां पर क्या हो रहा है, ये जो एक्स्ट्रा हीट है यहां पर जैसे ही ये वाटर बनी, तो देखो समझो आप समझना, ये वाटर एक्स्ट्रा हीट गई, ये भाप बन गई। ठीक है, अब अगर इसको वाटर बनना है तो ये एक्स्ट्रा हीट निकल जाएगी कि नहीं? ये एक्स्ट्रा हीट जब बनेगी तभी ये वाटर बनेगी। ये वाटर है, इसमें एक्स्ट्रा हीट गई, जब एक्स्ट्रा हीट गई तो ये भाप बन गई। अब अगर इसको वापस वाटर बनना है तो क्या होना चाहिए? ये हीट निकल जानी चाहिए। और जब ये ऊपर जा रही है तो ठंडी हो रही है, और ये क्या हो रहा है, इसकी हीट यहां से निकल गई और ये जलबूंद बन गई। ठीक है, तो यहां पर जब ये बादल बन जाते हैं तो एक्स्ट्रा हीट निकल जाएगी। वो एक्स्ट्रा हीट जाएगी कहां? वो एक्स्ट्रा हीट यहीं पर तो रहेगी। इस हीट को बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन। यहां पर भी तो हीट होगी, गुप्त ऊष्मा। एक जगह उसने क्या करा, एक जगह गुप्त ऊष्मा को धारण करा, पानी ने एक जगह गुप्त ऊष्मा को धारण करा और वाष्प बन गई, और एक ने पानी बना, गुप्त ऊष्मा को निकाल फेंका। तो ये निकाल फेंका इसने, और जैसे ही इसने निकाल फेंका तो यहां पर जो है भाई हीट है, ये हीट एनर्जी है, हीट है, जितनी भी यहां एयर होगी बादल के ऊपर उसको गर्म कर देगी कि नहीं? तो आप कहेंगे हां सर। तो ये क्या हो जाएंगी यहां पर ऊपर वार्म एयर, ऐसे समझो, ये ऊपर क्या हो जाएंगी यहां पर वार्म एयर हो जाएंगी, गर्म वायु। आप कहेंगे सर गर्म वायु है, ठीक है चलिए मान लिया। अब मुझे बताओ क्या बेटा यहां पर जहां बादल नहीं है यहां पर कोल्ड एयर नहीं होगी? आप कहेंगे हां सर। क्या यहां पर कोल्ड एयर नहीं होगी बादल जहां नहीं है? आप कहेंगे हां। मतलब उसके सराउंडिंग में जहां बादल नहीं बने हैं वहां पर तो ठंडी हवा होगी, क्योंकि ये लैप्स रेट की वजह से ठंडी हवा होगी। लेकिन जहां बादल बन गए हैं, जहां बादल बन गए हैं वहां हीट निकल आई है, हीट। तो एक जगह पे हीट, चारों तरफ ठंडा। ये क्या हीट वाला ठंडे के बराबर रुकेगा? क्या हीट जो गर्म वायु है वो ठंडे के बराबर रुकेगी? नहीं रुकेगी भाई साहब। वो क्या करेगी? वो ऊपर की तरफ राइज कर जाएगी, और ये ऊपर की तरफ क्या होगी? राइज कर जाएगी।
और ये ऊपर की तरफ जब राइज करेगी तो फिर से ये क्या होगी, ठंडी होगी सर। और अब जो ये ठंडी होगी, अब जो ये ठंडी होगी तो याद रखिएगा हर एक किलोमीटर ऊपर जाने पे 5.5 से लेके 6 डिग्री सेंटीग्रेड की कमी आएगी। अब 10 डिग्री सेंटीग्रेड की कमी नहीं आएगी, नॉर्मली 5.5 डिग्री सेंटीग्रेड की कमी आएगी, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा समझ लेना है। This is dry adiabatic lapse rate और वेट एडियाबैटिक लैप्स रेट। बस इन शब्दों को मैंने समझा दिया, इससे ज्यादा नहीं समझना। बस वेट एडियाबैटिक लैप्स रेट क्या, जो एयर बादल बनने के बाद जो लेटेंट हीट निकली, गुप्त ऊष्मा निकली। लेटेंट हीट का मतलब क्या है, गुप्त ऊष्मा। भाई दो किस्म की गुप्त ऊष्मा होती है, दो किस्म की गुप्त ऊष्मा आपको मिलेंगी। कौन कौन सी, एक तो वाष्पीकरण की और एक कंडेंसेशन, गुप्त ऊष्मा। चलो भाई ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा टेम्परेचर का पहला लेक्चर। नॉर्मल, हाँ वेरी गुड क्वेश्चन नंदन। अब क्वेश्चन आता है कि सर फिर नॉर्मल लैप्स रेट क्या था, या एनवायरमेंटल लैप्स रेट भी बोलते हैं। तो बेटा वो औसत है, वो क्या है, एवरेज है, वो इसका इसका एवरेज है, ऑन एन एवरेज जो बोलते हैं ना हम लोग, नॉर्मल, इसीलिए उसका शब्द क्या है, नॉर्मल लैप्स रेट, वो एवरेज है, एवरेज। क्लियर है बात, औसत है वो। चलो आई होप आपको क्लास समझ में आई होगी। कल हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे दोस्तों, कल क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन। और जिन्होंने अभी तक ऑप्शनल बैच नहीं लिया है, अगर तुम्हें मेरी क्लासेस समझ में आ रही हैं तो समझ लो तुम ऑप्शनल के एकदम ऑप्शनल तुम्हें आराम से समझ में आ जाएगी, ठीक है। यहां पर हमारा बैच एप्लीकेशन में 5200 समथिंग रुपए का पड़ेगा अगर एप्लीकेशन से लोगे। Y557, ठीक है, ये आपका कोड है। अगर ऑप्शनल के बारे में कुछ जानना चाहते हो, ये है नंबर 7310055714, ठीक है। और 8 से 10 आपकी लाइव क्लास चलती है, ये बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में भी पड़ी रहती है, आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज, टेलीग्राम में आप जीएस थापा या जीएस हैश हिमांशु थापा करके सर्च करिए, मेरा चैनल मिल जाएगा, वहां पर आपको ये सारी पीपीटीज मिल जाएंगी। इसके साथ साथ दोस्तों दूसरी चीज ये है कि हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। नई दिक्कत आ रही, कुछ डाउट है बैच को लेके, कुछ भी परेशानी है, कई लोग ने मुझे कॉल करा, कई लोग ने बैच लिया, बहुत बहुत धन्यवाद सबका जिन्होंने बैच ले लिया है, मुझसे कॉल करके डाउट क्लियर कर लिया अपने। ये बैच आपको क्या करेगा मालूम है? ये बैच आपको स्ट्रीमलाइन करेगा। स्ट्रीमलाइन समझते हो? स्ट्रीमलाइन मतलब समय से आपके टॉपिक को कंप्लीट कराएगा। ये बैच जैसे यहां चल रहा है उससे बेहतर बैच होगा, क्योंकि इस बैच में डेली आपको टॉपिक के साथ मॉक मिलेगा, मॉक टेस्ट, प्रीलिम्स के क्वेश्चंस, और यहां पर आपको क्या मिलेगा, मेंस के आंसर राइटिंग मिलेगी दोस्तों, मेंस के आंसर राइटिंग, ठीक है। आज क्लास थोड़ी, कृष्णा भाई आज तो आपका दिन है इसलिए क्लास थोड़ी सी जल्दी खत्म करिए, ठीक है। जल्दी से मुझे जिसको भी मैं बता दूं, अगर अगर आपको बैच लेना है तो कांटेक्ट कर लीजिएगा। नंबर यहां पर दोस्तों है, नंबर यहां पर है seven three one double zero five five seven one four. WhatsApp करना, व्हाट्सएप करना, ठीक है। और अगर किसी को ऑप्शनल पढ़ना है तो ऑप्शनल भी बैच वो ले सकता है, ऑप्शनल भी बैच ले सकता है। क्लियर है बात? चलो तो आज के लिए इतना ही। Thank you, take care, bye bye. और इस लिंक को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। क्लास खत्म हो जाती है उसके बाद भी कमेंट करा करो, अच्छा लगता है, वही मैं पढ़ पाता हूं, चैट इतना पढ़ नहीं पाता हूं। Bye bye.